नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति। शुरुआत करेंगे सुबह नौ बजे की हेडलाइंस के साथ। नोटबंदी पर विपक्षी नेताओं की आज राष्ट्रपति से मुलाकात। आयकर संशोधन विधेयक को धन विधेयक के रूप में पेश करने का उठाएँगे मुद्दा। वेतन के बावजूद पैसे ना मिलने से लोगों की बढ़ी परेशानी। राहुल गांधी का ट्विटर अकाउंट हैक होने पर एफआईआर दर्ज। कांग्रेस का विपक्ष की आवाज दबाने का आरोप। डिजिटल सुरक्षा पर उठाए सवाल। अमेरिका से 145 हॉवित्जर तोपें खरीदेगा भारत। दोनों देशों के बीच 5000 करोड़ रुपए के रक्षा सौदे पर हस्ताक्षर। चीन सीमा पर तैनात होंगी तोपें। चक्रवाती तूफान नाडा के तमिलनाडु के उत्तरी तट से 2 दिसंबर तड़के टकराने की आशंका। भारी बारिश की चेतावनी। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें तैनात। दो दिन के लिए स्कूल बंद। और हर महीने 12 लाख बैरल कच्चे तेल का उत्पादन होगा कम। वियना में ओपेक देशों की बैठक में फैसला, बढ़े तेल के दाम। नोटबंदी के मामले पर आज विपक्षी दलों के नेता राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी से मुलाकात करेंगे। देर शाम होने वाली इस मुलाकात के दौरान विपक्षी पार्टियाँ आयकर संशोधन विधेयक को धन विधेयक के रूप में पेश करने का मुद्दा उठाएँगी। इनमें नोटबंदी के मुद्दे पर सरकार को घेरने वाली ज्यादातर पार्टियों के नेता शामिल हो सकते हैं। विपक्षी दलों की अब से कुछ देर बाद संसद परिसर में बैठक होने वाली है। इसमें दोनों सदनों में आगे की रणनीति पर चर्चा की जाएगी। विपक्षी दलों की बैठक के बाद कांग्रेस संसदीय दल की बैठक भी होनी है। नोटबंदी पर संसद में पिछले 10 दिन से अवरोध जारी है। विपक्ष चर्चा के दौरान प्रधानमंत्री की मौजूदगी की मांग पर अड़ा हुआ है। और आज पहली तारीख है कर्मचारियों की तनख्वाह का दिन, लेकिन लोगों में पैसे निकालने को लेकर अभी भी संशय बना हुआ है। बैंकों में नकदी को लेकर फिलहाल दिक्कतें बनी हुई हैं। नोटबंदी के फैसले के 23 दिन बाद भी कई एटीएम मशीनों से लोग कैश नहीं निकाल पा रहे हैं। हालाँकि सरकार ने कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए अलग से इंतजाम किए जाने की बात कही है। पिछले हफ्ते सरकार ने सरकारी कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए वेतन में दस हजार रुपए नकद देने की व्यवस्था भी की थी। खातों से तनख्वाह की रकम निकालने को लेकर आरबीआई ने भी बैंकों को रोजाना दी जाने वाली राशि में इजाफा किया है। नोटबंदी पर संसद के दोनों सदनों में कल भी अवरोध रहा। राज्यसभा में विपक्ष ने नोटबंदी से मरने वालों के परिजनों को मुआवजा देने की मांग की। वहीं लोकसभा में चर्चा के बाद मत विभाजन की मांग पर विपक्ष अड़ा हुआ है।
सदन में दसवें दिन भी गतिरोध की वजह से नोटबंदी पर चर्चा नहीं हो सकी। विपक्ष ने आरोप लगाया कि सरकार की गलत नीतियों की वजह से लोग बेहाल हैं और नोटबंदी की वजह से मारे गए लोगों को सदन में श्रद्धांजलि देने की मांग की।
बगैर तैयारी उन्होंने ये demonetisation announce किया, उसमें बयासी लोग मारे गए, उनको भी श्रद्धांजलि देनी चाहिए।
That you discuss, you can raise it. That, that you can.
नोटबंदी का बिना तैयारी के तो सरकार ने जो डिसीजन लिया है तो उससे लगभग 90 के आसपास, अरे 90 के आसपास लोग मर चुके हैं।
Okay. चर्चा चर्चा शुरू करो। Okay, honourable leader of the house, honourable leader of चर्चा after
तो हम ये चाहते हैं कि इन दोनों मामलों को लेकर शोक प्रस्ताव आना चाहिए सरकार की ओर से।
जो नोटबंदी की है वो देश के लिए की है, तो देश के खातिर जो लोग नब्बे लोग जो लाइन में खड़े थे, बूढ़े बच्चे, वो सब लोग जो है वो उनकी उनका इंतकाल हुआ।
विपक्ष ने चर्चा के दौरान प्रधानमंत्री की सदन में मौजूदगी की मांग दोहराई।
We want a debate in this house. We want the debate to continue. We would like this debate to continue.
विपक्षी दलों ने नोटबंदी की वजह से जान गंवाने वाले लोगों के परिजनों को मुआवजा देने की भी मांग की।
But the Prime But the Prime Minister has said a lot of things outside the house, painting all political parties in a very poor light. He needs to come here and tender an apology. Let's carry on with the debate after that.
गरीब लोग मरे हैं उनको कम से कम दस लाख रुपया हर व्यक्ति को मिलना चाहिए, चाहे वो महिला हो, चाहे पुरुष हो, चाहे बच्चा हो। ये।
सरकार ने विपक्ष से नोटबंदी पर चर्चा जारी रखने की बात कही।
करेंसी के विषय पर चर्चा चल रही है और सीमा की स्थिति के संबंध में अगर विपक्ष चर्चा चाहता है तो सरकार उसके लिए भी तैयार।
गतिरोध की वजह से सदन की कार्यवाही बाधित हुई।
to twelve zero zero hours.
आखिरकार सदन की कार्यवाही गुरुवार सुबह 11 बजे तक स्थगित करनी पड़ी।
बारह बजे। House stands adjourned till 11 a.m. on Thursday, 1st December.
इधर लोकसभा में नोटबंदी के मसले पर अवरोध हुआ। इस मुद्दे पर विपक्षी दलों के कई सदस्यों ने स्थगन प्रस्ताव का नोटिस दिया, जिसे स्पीकर ने खारिज कर दिया। कांग्रेस और टीएमसी समेत विपक्षी दलों ने नियम छप्पन के तहत चर्चा की मांग की।
आप कोई भी रूल में ले लीजिए जिसमें डिबेट होगा और वोटिंग होगी। रूल 388 और 389 के तहत आप कर सकते हैं।
ये संसद में सभी लोग चाह रहे हैं कि इसके बारे में चर्चा हो, लेकिन किस रूल पे हो ये आपके ऊपर निर्भर कर रहा है कि एडजॉर्नमेंट मोशन हमने दिया।
संसदीय कार्य मंत्री अनंत कुमार ने कहा कि सरकार नोटबंदी पर व्यापक चर्चा और विपक्ष के सुझावों पर गौर करने के लिए तैयार है।
इसके बारे में चर्चा करने के लिए 16 तारीख से हम तैयार बैठे हैं, हर दिन हम चर्चा करने के लिए तैयार हैं। इसको वोटिंग के तहत डिवाइड करना, ये डिवाइडेड मैसेज देश को देना, ये ठीक नहीं है, उचित नहीं है।
विपक्ष के अवरोध के चलते सदन की कार्यवाही कई बार बाधित हुई। आखिर में इसे दिन भर के लिए स्थगित कर दिया गया। प्रणव गोस्वामी के साथ कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
जनधन खातों में दुरुपयोग की खबरों के बाद सरकार ने इन खातों से रकम निकालने पर बंदिशें लगा दी हैं। इन खातों से एक महीने में दस हजार रुपए तक निकाले जा सकते हैं। इस बीच संसद के बाहर भी सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच नोटबंदी पर बयानबाजी जारी है।
आरबीआई ने जनधन खातों से रकम निकालने पर कुछ बंदिशें लगाई हैं। केवाईसी नियम पूरा करने वाले खातों से एक महीने में सिर्फ दस हजार रुपए निकाले जा सकते हैं। जो खाते ये नियम पूरा नहीं करते हैं उनसे पांच हजार रुपए निकाले जा सकते हैं। हालांकि आरबीआई ने कहा है कि परिस्थितियों को देखते हुए बैंक मैनेजर दस हजार से भी अधिक निकासी की अनुमति दे सकता है। उधर दिल्ली हाईकोर्ट ने शादी के लिए ढाई लाख रुपए की लिमिट को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी है। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने आयकर संशोधन विधेयक को लेकर सरकार पर कुछ इस तरह हमला किया।
हमारा कहना है कि 50-50 में 50 परसेंट ब्लैक मनी वापस दे दिया है सरकार ने चोरों को।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बुधवार को पटना में रैली की। उन्होंने आरोप लगाया कि नोटबंदी स्त्री धन के साथ महिला शक्ति का अपमान है।
आज क्या बोला, बटुआ बंद कर दो, मोबाइल लेके चलो। तुम जनता को बटुआ बंद कर सकते हैं, हमारा माँ बहन को बटुआ बंद करके क्या कर सकते हो तुम? ये माँ बहन का अपमान है।
वहीं आम आदमी पार्टी ने नोटबंदी के बाद आठ लाख करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगाया।
तो जिस प्रकार से भारत सरकार ये आठ लाख के घोटाले को छुपाने के लिए रोज गोल पोस्ट बदलती है, अब ये जनता के सामने आ गया है। अब ये ड्रामा बहुत दिन नहीं चलने वाला और भारत सरकार इस आठ लाख करोड़ के घोटाले की जांच कराए, ये आम आदमी पार्टी मांग करती है।
उधर सरकार ने आरोप लगाया कि नोटबंदी के विरोध पर विपक्ष की एकता टूट गई है।
They have called for a bandh which was a total flop. They have called for आक्रोश प्रदर्शन देश भर में, वो भी फेल हो गया। They try to come together but there were now divisions because some people wanted roll back.
नोटबंदी के खिलाफ विपक्ष लगातार सरकार को घेर रहा है, लेकिन सरकार इसे काला धन के खिलाफ बड़ी लड़ाई बता रही है। मोहम्मद फातेह टीपू के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
नोटबंदी के बाद सरकार डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने में लग गई है। इसके लिए कल तेरह सदस्यों की एक समिति बनाई गई। इसकी अगुवाई आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू करेंगे। समिति में पांच राज्यों के मुख्यमंत्रियों को भी शामिल किया गया है। इसमें उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, सिक्किम और पुदुचेरी के मुख्यमंत्री शामिल हैं। समिति दुनिया भर में नकदी के बिना लेन देन का अध्ययन करेगी और इस आधार पर रोड मैप तैयार करेगी और इसमें आने वाली बाधाओं को दूर करने पर सुझाव देगी। समिति कैशलेस ट्रांजैक्शन को घर घर पहुंचाने के उपायों पर भी सुझाव देगी। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट को हैक करने की शिकायत के बाद इसे रीसेट कर दिया गया है। एफआईआर दर्ज हो चुकी है। वहीं इसके बाद कांग्रेस ने ऑनलाइन पेमेंट प्लेटफॉर्म और गेटवे की सुरक्षा पर भी सवाल उठाए हैं। तो बीजेपी ने कहा कि कांग्रेस कैशलेस अर्थव्यवस्था के लिए सरकार की पहल को बदनाम करने की कोशिश कर रही है।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी का आधिकारिक ट्विटर अकाउंट हैक किए जाने पर पार्टी ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने इसे विपक्ष की आवाज़ दबाने की कोशिश करार दिया और सरकार से इस मामले में दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की।
भारतीय राजनीति के अपराध में इससे शर्मनाक अपराध हो नहीं सकता जब विपक्ष की आवाज दबाने के लिए इतनी घटिया और छोटी हरकतों पर कुछ लोग उतर आए हैं।
कांग्रेस ने इस मामले को लेकर डिजिटल सुरक्षा पर भी सवाल खड़े किए तो बीजेपी ने कांग्रेस पर कैशलेस अर्थव्यवस्था के लिए सरकार की पहल को बदनाम करने का आरोप लगाया है।
जो कैशलेस इकोनॉमी और ऑनलाइन पेमेंट्स की बात करते हैं, जब ट्विटर अकाउंट ही सेफ नहीं है तो जो ऑनलाइन पेमेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, पेमेंट गेटवेज हैं, क्या आप उनको भी इसी प्रकार से वो हैक नहीं हो जाएँगे और करोड़ों अरबों रुपया लोगों का नहीं डूब जाएगा? देश के लोगों को भी सोचना पड़ेगा और देश की सरकार को भी सोचना पड़ेगा।
राहुल गांधी की ट्विटर अकाउंट कल हैक किया गया, उसको आधार बनाकर कांग्रेस पार्टी जनता को भयभीत करने के लिए, मोबाइल ट्रांजैक्शंस करने के लिए, कैशलेस ट्रांजैक्शंस, डिजिटल ट्रांजैक्शंस करने से जनता को भयभीत कर रही है।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी का ट्विटर अकाउंट कल करीब आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर हैक कर लिया गया और कुछ आपत्तिजनक ट्वीट किए गए। ट्विटर इंडिया को बाकायदा शिकायत की गई, जिसके बाद अकाउंट को रीसेट कर दिया गया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
संसद सुरक्षा उल्लंघन मामले में दोषी करार देने के बाद संसदीय समिति ने आम आदमी पार्टी सांसद भगवंत मान को सांकेतिक तौर पर लोकसभा से एक दिन के लिए निलंबित करने की सिफारिश की है। नौ सदस्यों वाली समिति ने कल रिपोर्ट का नया मसौदा स्वीकार किया। बुधवार को स्पीकर सुमित्रा महाजन को सौंपी रिपोर्ट में कहा गया है कि स्पीकर के आदेश पर जुलाई से ही सदन की कार्यवाही में भगवंत मान के हिस्सा नहीं लेने को भी सजा में शामिल किया जाए। अगर सिफारिश मंजूर होती है तो मान 16 दिसंबर को संपन्न हो रहे शीतकालीन सत्र के बाकी दिनों में कार्यवाही में हिस्सा ले सकते हैं। संसद की सुरक्षा का वीडियो बनाकर फेसबुक पर अपलोड करने के मामले में स्पीकर ने नौ सदस्यीय जाँच समिति का गठन किया था। कल रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में कई अहम फैसलों को मंजूरी दी गई है। सरकार ने पाक अधिकृत कश्मीर से भारत आए शरणार्थियों को ज्यादा राहत देने का फैसला किया है। साथ ही कई राज्यों की जातियों को आरक्षण के तहत लाने पर भी मुहर लगी है।
केंद्र सरकार ने 15 नई जातियों को अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी की सूची में शामिल करने को मंजूरी दे दी है। इसके अलावा 13 अन्य जातियों में बदलाव भी किया गया है। पिछड़ा जाति आयोग ने सरकार से आठ राज्यों में 28 बदलावों की सिफारिश की थी। बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई प्रतिनिधिमंडल की बैठक में इस फैसले पर मुहर लगाई गई।
फैसला लागू होने के बाद असम, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड से जुड़ी इन जातियों को शैक्षणिक संस्थाओं और सरकारी नौकरियों में आरक्षण की सुविधा मिल सकेगी। फिलहाल इन जातियों के नाम को सार्वजनिक नहीं किया गया है। इसके अलावा पीओके के शरणार्थियों के पुनर्वास के लिए 2000 करोड़ रुपए के विशेष पैकेज को भी मंजूरी मिली है। इसके तहत जम्मू कश्मीर क्षेत्र में रह रहे छत्तीस हजार तीन सौ चौरासी परिवारों को बढ़ी हुई आर्थिक मदद मिल सकेगी। केंद्र सरकार ने सैलानियों और विदेशी कारोबारियों के लिए वीजा नियमों में ढील देने का फैसला किया है। साथ ही मुंबई में अर्बन ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट के तहत सब अर्बन रेल लिंक प्रोजेक्ट के लिए दस हजार करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। इस प्रोजेक्ट के अगले पाँच साल में पूरा होने की उम्मीद है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat ने अमेरिका के साथ M triple seven ultralight howitzer तोपों के लिए बड़ा करार किया है। सुरक्षा मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने इसके लिए मंजूरी दे दी है। करार के तहत भारतीय सेना के बेड़े में 145 हॉवित्जर तोप शामिल की जाएंगी। बुधवार को भारत अमेरिका मिलिट्री कॉरपोरेशन समूह की शुरू हुई दो दिवसीय बैठक में इस सौदे पर हस्ताक्षर किए गए। दोनों देशों के बीच ये पंद्रहवीं बैठक है। पांच हजार करोड़ रुपए के सौदे में 145 में से 120 तोपें भारत में भी तैयार की जाएंगी, जबकि 25 तोपें तैयार अवस्था में ही मिलेंगी। पीटीआई के मुताबिक इन तोपों को अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख और चीन बॉर्डर पर तैनात किया जाएगा। तो खबरें जारी हैं, हम लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
अमर्त्य सेन पहले भारतीय जिन्हें मिला अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल सम्मान। गरीबी और भूख जैसे विषयों पर सेन ने किया है उल्लेखनीय काम। लोक कल्याणकारी अर्थशास्त्र की उनकी अवधारणा ने दिलाई विश्वव्यापी पहचान। वर्ष 2010 में सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्तियों की टाइम मैगजीन की सूची में शामिल था उनका नाम।
सेना ने कल जम्मू के नगरोटा सैन्य शिविर में दूसरे दिन भी सर्च ऑपरेशन जारी रखा। सेना प्रमुख जनरल दलबीर सिंह सुहाग ने भी नगरोटा जाकर सुरक्षा हालात की समीक्षा की। वहीं बीएसएफ ने सीमा पर सुरंग का खुलासा किया।
जम्मू के नगरोटा सैन्य शिविर में सेना ने दूसरे दिन तलाशी अभियान चलाया। सेना के मुताबिक शिविर में किसी आतंकी के छुपे होने की आशंका को देखते हुए सर्च ऑपरेशन किया गया है। इस बीच सेना प्रमुख जनरल दलबीर सिंह सुहाग नगरोटा पहुँचे और सुरक्षा हालात की समीक्षा की। बीएसएफ ने खुलासा किया है कि बुधवार सुबह सर्चिंग ऑपरेशन के दौरान अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सुरंग मिली है। माना जा रहा है कि ये सुरंग है जिसके ज़रिए आतंकी भारत में दाखिल हुए थे।
ये टू बाय टू का एक ओपनिंग है और ऐसे लग रहा है कि आदमी उसमें क्रॉल करके मैनेज करके आए हैं।
सांबा और नगरोटा में मारे गए आतंकियों के पास से भारी मात्रा में गोला बारूद और दूसरी चीज़ें मिली हैं जो पाकिस्तान में बने हैं। बीएसएफ का कहना है कि वो सीमा पार से संघर्ष विराम उल्लंघन और आतंकी घुसपैठ से निपटने के लिए पूरी तरह से मुस्तैद है।
हमारी तरफ से सुरक्षा व्यवस्था जो है वो चाक चौबंद है, चौकस है और हमारी पूरी तैयारी है। 24 घंटे हम तैयार हैं।
नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता ओमर अब्दुल्ला ने कश्मीर में सीमा पर तनाव और आतंकी घटनाओं में तेज़ी पर चिंता जताई है।
We have seen a significant improve, increase in tension along the line of control. Unfortunately, we've also seen a significant rise in militancy, both the state government and the central government, to secure our borders and to ensure that we can live in peace.
Jammu Kashmir सरकार का कहना है कि पाकिस्तान की ओर से आतंकियों की घुसपैठ को करारा जवाब दिया जा रहा है।
जितने भी टेररिस्ट आए थे सारे एलिमिनेट हो गए, एक भी बच के भाग नहीं पाया। लेकिन हमारे सात के लगभग जवान जो हैं, फौज के जवान जो शहीद हुए हैं, ये बहुत बड़ी कुर्बानी है।
मंगलवार तड़के आतंकियों ने नगरोटा स्थित सैन्य शिविर पर हमला किया था। इसमें सेना के दो अधिकारी समेत सात जवान शहीद हो गए थे और तीन आतंकी मार गिराए गए थे। वहीं सांबा सेक्टर में भी बीएसएफ ने तीन आतंकियों को ढेर कर दिया था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
अब सिनेमाघरों में फ़िल्म दिखाने से पहले राष्ट्रगान बजाना और तिरंगा दिखाना अनिवार्य होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कल यह आदेश दिया। कोर्ट ने कहा कि राष्ट्रगान बजने पर दर्शकों को खड़े होकर इसका सम्मान करना चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रगान और राष्ट्रध्वज को लेकर अहम आदेश दिया है। कोर्ट ने कहा है कि सिनेमा घरों में फिल्में दिखाने से पहले राष्ट्रगान बजाना होगा और पर्दे पर राष्ट्रीय ध्वज होगा। कोर्ट ने कहा है कि लोगों को ये महसूस होना चाहिए कि ये देश और मातृभूमि हमारी है। नागरिकों का कर्तव्य है कि वो राष्ट्रगान और राष्ट्रध्वज का सम्मान करें।
कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन नहीं होगा, किसी भी तरह का इसको ड्रामेटाइजेशन नहीं होगा नेशनल एंथम का। मूवीज़ के बीच में या सीरियल्स के बीच में आप एकदम से बजा नहीं सकते।
कोर्ट ने आदेश लागू करने के लिए केंद्र को एक सप्ताह का वक्त दिया है। वहीं राष्ट्रगान को आपत्तिजनक चीजों पर छापने या दिखाने की मनाही होगी।
चलते हैं और सुप्रीम कोर्ट का स्वागत करना चाहिए कि आज देश में ये स्पष्ट संदेश जा रहा है कि संविधान के एक भाग को पूर्णता से नहीं ले सकते और दूसरे को इग्नोर कर दे।
राजनीतिक दलों ने फैसले का स्वागत किया है।
राइट्स एंड ड्यूटी साथ साथ चलेंगी, तो इसका स्वागत किया जाना चाहिए।
ये एक मर्यादा है, हमारा सम्मान है और हमें सभी को मिलकर इसके बारे में जो है उस गरिमा को कायम रखना चाहिए।
ये फैसला हमारे राष्ट्रीय एकता के लिए बहुत ही अहम है और सभी को, सभी नागरिक को हमारे राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय ध्वजा को सम्मान प्रदर्शन करनी चाहिए।
कोर्ट का आदेश एक जनहित याचिका पर आया है। इसमें फिल्में दिखाने से पहले राष्ट्रगान बजाने के समुचित नियम बनाने की मांग की गई थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Supreme court ने कल सतलुज यमुना लिंक नहर मामले में यथास्थिति बरकरार रखने का आदेश दिया है। कोर्ट ने इस मामले में फिर से तीन रिसीवर नियुक्त करते हुए 15 दिसंबर तक स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। पंजाब सरकार ने सतलुज यमुना लिंक नहर की जमीन भूस्वामियों को वापस करने का प्रस्ताव पारित किया था। इसके बाद हरियाणा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी। इस मामले में अगली सुनवाई 15 दिसंबर को होगी। इस मुद्दे पर दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री और मंत्री राष्ट्रपति से मिल चुके हैं। पंजाब सरकार ने सतलुज यमुना लिंक नहर के विरोध में है। बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवाती तूफान नाडा के 2 दिसंबर तड़के तमिलनाडु के उत्तरी तट से टकराने की आशंका है। मौसम विभाग की जानकारी के मुताबिक ये तूफान चेन्नई और वेदारण्यम के बीच कुडलूर के पास तट से टकराएगा। इस चक्रवात की वजह से तमिलनाडु के उत्तरी तटीय इलाकों में तेज बारिश की संभावना है। एनडीआरएफ की चार टीमें एहतियातन चेन्नई, कडलोर और नागापट्टनम जिले में तैनात कर दी गई हैं। मौसम विभाग ने मछुआरों को तमिलनाडु और पुदुचेरी तटों पर समुद्र में नहीं जाने की सलाह दी है। समुद्री तूफान के चलते प्रशासन ने चेन्नई, कांचीपुरम, तिरुवल्लूर, कडलोर और नागपट्टनम में स्कूल बंद रखने के आदेश दिए हैं।
Uh, well-marked low pressure area which was lying over the southeast bay yesterday intensified further and um, intensified to cyclonic storm, and today morning at 8:30 lying at about 735 km southeast of Puducherry or southwest Bay of Bengal.
Delhi में कोहरे की वजह से लोगों को खासी परेशानी झेलनी पड़ रही है। विजिबिलिटी कम होने की वजह से गाड़ियों की रफ्तार थम गई है। दिल्ली एयरपोर्ट पर कोहरे की वजह से सभी उड़ानें फिलहाल रद्द हो गई हैं और संचालन बंद कर दिया गया है। कई रेलगाड़ियां घंटों की देरी से चल रही हैं। उधर दिल्ली में प्रदूषण के स्तर में एक बार फिर कई गुना बढ़ोतरी दर्ज की गई है। एनजीटी ने पर्यावरण के बिगड़े हुए हालात पर नाराजगी भी जताई है।
राजधानी दिल्ली में मौसम के बदले मिजाज ने प्रदूषण का स्तर फिर बढ़ा दिया है। धुंध और कोहरे से दिक्कतों के अलावा लोगों को अब प्रदूषण से भी परेशानी हो रही है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के वायु गुणवत्ता सूचकांक ने दिल्ली की हवा को 410 अंक के साथ गंभीर श्रेणी में डाला है, जबकि दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति के आंकड़ों के मुताबिक आज सुबह कई इलाकों में प्रदूषण का स्तर सामान्य से कई गुना ज्यादा दर्ज किया गया। आनंद विहार इलाके में प्रदूषण के कण पीएम टेन की मात्रा सात सौ उनासी रही, जबकि पीएम 2.5 की मात्रा तीन दर्ज हुई। वहीं पंजाबी बाग इलाके में पीएम टेन का स्तर 599 रहा और पीएम 2.5 का स्तर 378 रहा, जबकि इसका सामान्य स्तर 100 और 60 है। दिल्ली में दो दिनों से घने कोहरे की वजह से विमानों की उड़ान पर बुरा असर पड़ा है। इसके अलावा सड़क और रेल यातायात की रफ्तार भी थमी हुई है। धुंध के चलते 50 से ज्यादा रेलगाड़ियां घंटों देरी से चल रही हैं।
It's amazing like कि फॉग स्टार्ट है दिल्ली में, बट हाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि अभी कुछ आगे दिख भी नहीं रहा है बिल्कुल भी, और ऐसा लग रहा है कि शायद आगे से कोई गाड़ी ना आ जाए जो मार ना दे।
भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक कोहरे की वजह से दृश्यता में लगातार गिरावट जारी रहेगी। उधर एनजीटी ने भी राजधानी के बिगड़े हुए वातावरण पर दिल्ली सरकार को फटकार लगाई है। बुधवार को एनजीटी ने दिल्ली के हालात पर नाराजगी जताते हुए कहा कि दिल्ली सरकार पर्यावरण को छोड़कर हर चीज के लिए चिंतित है। एक आरडब्ल्यूए की याचिका पर सुनवाई के दौरान एनजीटी ने कहा कि दिल्ली में मच्छरों की तादाद बढ़ी हुई है और लोग कई तरह की बीमारियों की चपेट में आ रहे हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जनवरी में एक साथ तिरासी सैटेलाइट लॉन्च करेगा। इसरो के इतिहास में ये अपनी तरह का पहला अभियान होगा, जिसमें तीन भारतीय सैटेलाइट के साथ अस्सी विदेशी सैटेलाइट छोड़े जाएँगे। प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने बुधवार को लोकसभा में ये जानकारी दी। एक सवाल के जवाब में मंत्री ने कहा कि इस अभियान के तहत 730 किलोग्राम का भारतीय सैटेलाइट कार्टोसैट टू मुख्य पेलोड होगा। इसके अलावा आईएनएसआईए और आईएनएस वन बी को भी लॉन्च किया जाएगा। इन दोनों का कुल वजन 30 किलोग्राम है। 80 विदेशी सैटेलाइट इजराइल, कजाकिस्तान, नीदरलैंड, स्विट्जरलैंड और अमेरिका के होंगे। इनका कुल वजन 500 किलोग्राम होगा। इन अंतर्राष्ट्रीय उपग्रहों को एंट्रिक्स कॉरपोरेशन लिमिटेड और उन देशों के बीच हुए वाणिज्यिक समझौते के तहत छोड़ा जाएगा। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी एंट्रिक्स इसरो की वाणिज्यिक शाखा है। आज विश्व में एड्स दिवस मनाया जा रहा है। पूरी दुनिया में एक दिसंबर को लोगों को एचआईवी एड्स के प्रति जागरूक किया जाता है। विश्व एड्स दिवस की शुरुआत एक दिसंबर 1988 को हुई थी, जिसका मकसद एचआईवी एड्स के पीड़ित लोगों की मदद करने के लिए पैसा जमा करना और लोगों में एड्स को रोकने के लिए जागरूकता फैलाना था। भारत में भी सरकार और कई सामाजिक संस्थाएँ लोगों को इस बीमारी के प्रति जागरूक करने में जुटी हैं। दिल्ली में विश्व एड्स दिवस पर छात्रों ने जागरूकता के लिए नुक्कड़ नाटक भी किए। साथ ही कई राज्यों में रैली के जरिए लोगों को एचआईवी एड्स के बारे में जानकारी दी गई।
इस बीमारी से पीड़ित लोगों से भेदभाव को रोकने के प्रति लोगों को जागरूक करना भी एड्स दिवस का मुख्य उद्देश्य है। ओपेक देशों के कच्चे तेल के उत्पादन में कमी के फैसले के बाद तेल के दामों में आठ फीसदी इजाफा हुआ है। ओपेक ने कल वियना में हुई बैठक में उत्पादन में प्रतिदिन 12 लाख बैरल की कमी का फैसला किया है। इसका असर आने वाले दिनों में भारत जैसे बड़े आयातकों पर पड़ना तय माना जा रहा है।
कच्चा तेल निर्यात करने वाले देशों की संस्था ओपेक ने कच्चे तेल के उत्पादन में कमी का फैसला किया है, जिसका सीधा असर कच्चे तेल की कीमतों पर पड़ा है। बुधवार को वियना में हुई ओपेक की बैठक में यह फैसला लिया गया, तेल के उत्पादन में अगले साल जनवरी से कमी की जाएगी।
The uh, agreement that OPEC reduces approximately 1.2 million barrel a day to bring its ceiling to 32.5 million barrel per day, effective 1st of January 2017.
OPEC के इस ऐलान के साथ ही कच्चे तेल की कीमतों में आठ फीसदी से ज्यादा का इजाफा दर्ज किया गया। संस्था का मानना है कि बाजार में संतुलन बनाने के लिए यह फैसला जरूरी था।
The market needs to be rebalanced. Rebalancing the market would need courageous decisions from OPEC and with the support of some key countries of
इस फैसले का असर भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ना तय माना जा रहा है। भारत कच्चे तेल की 80 फीसदी जरूरत आयात से पूरी करता है। अगर कच्चे तेल के दाम एक डॉलर प्रति बैरल भी बढ़ते हैं तो भारत को तेल की मांग पूरी करने के लिए हर साल कई अरब डॉलर ज्यादा खर्च करने पड़ेंगे। ओपेक के फैसले से चीन की अर्थव्यवस्था भी प्रभावित होगी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
America के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने खुद को कारोबार से पूरी तरह अलग करने की बात कही है। ट्रंप ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी। ट्रंप ने कहा कि वो राष्ट्रपति पद और कारोबारी जिम्मेदारियों के बीच टकराव नहीं होने देना चाहते। उन्होंने कहा कि इस बारे में 15 दिसंबर को न्यूज कॉन्फ्रेंस के बाद सूचना दी जाएगी। इससे पहले ट्रंप ने चुनाव प्रचार के दौरान कारोबार से अलग होने के सवालों को खारिज कर दिया था। कोलंबिया में मंगलवार को विमान हादसा ईंधन खत्म होने की वजह से हुआ था। घटना के बाद लीक हुए एक ऑडियो रिकॉर्डिंग में ये बात सामने आई है। विमान उड़ा रहे पायलट ने कंट्रोलरों को ईंधन खत्म होने के बारे में पहले ही आगाह कर दिया था। उसने विमान की आपात लैंडिंग की भी इजाजत मांगी थी, लेकिन समय पर लैंडिंग न होने की वजह से विमान हादसे का शिकार हो गया। ब्राजील के क्लब फुटबॉलरों और स्टाफ को कोलंबिया ले जाए जा रहे कोलंबिया ले जा रहे इस विमान में 77 लोग सवार थे, जिनमें से केवल छह ही जीवित बच सके।
बात खेलों की मकाऊ ओपन में बुधवार को भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ियों ने अपना शानदार खेल जारी रखा। महिला एकल वर्ग में स्टार खिलाड़ी साइना नेहवाल ने पहले दौर का मुकाबला जीतकर अगले दौर में जगह बना ली है। साइना ने इंडोनेशिया की हना रामदीनी को 21-23, 21-14, 21-18 से मात दी। दोनों के बीच एक घंटे तक मुकाबला चला। साइना को इस जीत के लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ा। साइना नेहवाल का अगला मुकाबला इंडोनेशिया की दिनार दिया अयुस्तीन से होगा। वहीं पुरुष एकल की बात करें तो पहले गेम में पी कश्यप ने अच्छा प्रदर्शन करते हुए चीनी ताइपे की चुन वेई चेन को इक्कीस उन्नीस, इक्कीस आठ से हराकर अगले दौर में जगह बना ली है। अगले दौर में चीनी ताइपे के लेन यू सीएन से उनका मुकाबला होगा। उधर हांगकांग सुपर सीरीज के फाइनल में जगह बनाने वाले समीर वर्मा पहले दौर में ही हारकर टूर्नामेंट से बाहर हो गए। और अब आखिर में हेडलाइंस। नोटबंदी पर विपक्षी नेताओं की आज राष्ट्रपति से मुलाकात। आयकर संशोधन विधेयक को धन विधेयक के रूप में पेश करने का उठेगा मुद्दा। वेतन के बावजूद पैसे ना मिलने से लोगों की बढ़ी परेशानी। राहुल गांधी का ट्विटर अकाउंट हैक होने पर एफआईआर दर्ज। कांग्रेस का विपक्ष की आवाज दबाने का आरोप। डिजिटल सुरक्षा पर उठाए सवाल। अमेरिका से 145 हॉवित्जर तोपें खरीदेगा भारत। दोनों देशों के बीच 5000 करोड़ रुपए के रक्षा सौदे पर हस्ताक्षर। चीन सीमा पर तैनात होंगी तोपें। चक्रवाती तूफान नाडा के तमिलनाडु के उत्तरी तट से 2 दिसंबर तड़के टकराने की आशंका। भारी बारिश की चेतावनी। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें तैनात। दो दिन के लिए स्कूल बंद। और हर दिन 12 लाख बैरल कच्चे तेल का उत्पादन होगा कम। वियना में ओपेक देशों की बैठक में फैसला, बढ़े तेल के दाम। और फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।